नमस्कार, स्वागत है आपका JJN News में। आपके साथ मैं हूं निशा उप्रेती। तो चलिए दिन की शुरुआत करते हैं देश और विदेश की कुछ मुख्य खबरों के साथ। दिल्ली के श्रद्धा मर्डर केस में आरोपी आफ्ताब पूनावाला को आज दिल्ली पुलिस साकेत कोर्ट में पेश करेगी। दिल्ली पुलिस आफ्ताब का नार्को टेस्ट कराने की तैयारी में भी है। भारतीय सेना की महिला सैनिक मंजू ने इतिहास रच दिया है। मंगलवार यानी 15 नवंबर को लांस नायक मंजू ने ALH ध्रुव हेलीकॉप्टर से 10,000 फीट की ऊंचाई से छलांग लगाई। मंजू ऐसा करने वाली भारतीय सेना की पहली महिला सोल्जर स्काई डाइवर बन गई हैं। ग्रेटर नोएडा के तुगलकपुर गांव के एक फर्नीचर मार्केट में बुधवार देर रात भीषण आग लग गई। मौके पर मौजूद दमकल की 4 गाड़ियों ने आग पर बमुश्किल काबू पाया। जम्मू कश्मीर के कठुआ सामूहिक दुष्कर्म और हत्याकांड के आरोपी शुभम पर नए सिरे से मुकदमा दर्ज किया गया है। सुप्रीम कोर्ट ने शुभम को नाबालिग करार देने के निचली अदालत और हाई कोर्ट के आदेश को रद्द करते हुए उसे वयस्क माना है। हिमाचल प्रदेश के कुल्लू में बुधवार देर रात भूकंप के झटके महसूस किए गए। रिक्टर पैमाने पर भूकंप की तीव्रता 4.1 रही। किसी तरह के नुकसान की कोई खबर नहीं है। भारतीय मूल के पीडियाट्रिशियन डॉक्टर अगराज खिल्लन को ऑस्ट्रेलिया की प्रतिष्ठित 2023 Victorian Australian of the year award से नवाजा जाएगा। अफगानिस्तान में बुधवार को एक खदान में विस्फोट होने से 5 लोग घायल हो गए। ये धमाका अफगानिस्तान के प्रांत तखार की राजधानी तलेकान शहर के कोर्ट गेट के सामने तीसरी गुडम स्ट्रीट पर हुआ। अमेरिकी मिड टर्म इलेक्शन में ट्रंप की रिपब्लिकन पार्टी ने हाउस ऑफ रिप्रेजेंटेटिव में 218 सीटें जीत ली हैं। अब अमेरिका संसद के लोअर हाउस में रिपब्लिकन्स का कंट्रोल होगा। तो फिलहाल सुबह की मुख्य खबरों में आज के लिए सिर्फ इतना ही। बाकी की तमाम खबरों के लिए आप बने रहिए हमारे साथ और देखते रहिए JJN News.